सो आज हम लोग बात करने वाले हैं टॉप एट जीरो टू हीरो स्पोर्ट एडिशन आनिमी के बारे में पहले ही मैं बात क्लियर कर दू कि इस में मैं सिर्फ उन्हीं प्रोटागिनिस्ट को रखा हूँ जो पहले से स्पोर्ट नहीं खेलते हैं तो टॉप एट में है डेज ये 2016 में रिलीज वहा था 24 एपिसोड के साथ और साथ ही इसका IMDV रेटिंग 7.3 है स्टोरी सिंपल है सुकामोटो जो एक शर्मीला कमजोर बेवकुफ लड़का है अपना हाई स्कूल टॉप फुटबॉल स्कूल से इसे की हाई स्कूल से करता है काजामा से पहली बार मिलने के बाद और उसके साथ फुटबॉल मैच खेलने के बाद सुकामोटो डिसाइड करता है कि वो फुटबॉल टीम जॉइन करेगा वो कभी भी स्पोर्स नहीं खेला तो क्या ये सुकामोटो के लिए डिसाइडवन्टेज हो सकता है और क्या सुकामोटो टॉप टीम का बेस्ट प्लेयर बन सकता है इसके लिए आपको ये आनिमेट देखना पड़ेगा टॉप सेवन में है आईशील 21 ये 2005 में रिलीज वहा था 145 एपिसोड के साथ और साथ ही इसका IMDV रेटिंग 7.6 है स्टोरी सिंपल है सेना एक डरपोग लड़का है जो जल्दी ही बदमाश लड़कों के नजरों में आता है बचपन से ही बदमाश लड़के उसे तंग और उसे काम करवाते हैं लेकिन एक दिन स्कूल के बनमाश लड़कों से बच के भागने के समय अचानक हिरुमा को सेना दिखता है जो तेज और स्वीफली भागता है और वो डिसाइड करता है कि सेना बनेगा नेक्स फॉरवर्ड रणर अमेरिकन फुटबॉल टीम डेमन डेविल बैट का वो भी आईशिल्ड बन के तॉप सिक्स में है बेबी स्टेप ये 2014 में रिलीज वहा था 50 एपिसोड के साथ और साथ ही इसका IMDb रेटिंग 7.7 है स्टोरी सिंपल है मारू इचिरो एक टॉपर स्टूडेंट है एक दिन वो डिसाइड करता है कि वो खुश नहीं है अपने डेली टाक्स से तो वो एक्सेसाइस इंक्लूट करना चाहता है उसको एक फ्लायर मिलता है टेनिस क्लब का और वो जाने के बाट रगर डिसाइड कर या Cowardly Pedal, ये 2013 में रिलीस हुआ था 137 एपिसोड के साथ, और साथ ही इसका IMDb Rating 7.7 है, स्टोरी सिंपल है, Onoda एक बहुत बड़ा एनिमे या ओटाकु लवर या फैन है, जो एगरली वेट कर रहा था कि नए स्कूल में वो एनिमे क्लब में जॉइन करेगा, लेकिन बदकिस् कि वो क्लब बंद हो गया, और वो जॉइन करता है बाइसर्कल क्लब बीना प्रोफेशनल एक्सप्रियंस के, तॉप 4 में है, केनेची दा माइटियस डिसाइपल, ये 2006 में रिलीस हुआ था 61 एपिसोड के साथ, और साथ ही इसका IMDb Rating 8.1 है, स्टोरी सिंपल है, केनेची को स तरह स्ट्रॉंग बनना है, तो वो उसे फॉलो करता है, रैजाम पाकु डोजो हाउस तक, जहां के हेट, मियो के दादा जी, हयातो पुरिन जी है, जो स्ट्रॉंगेस मैन ऑन अर्थ है, और साथ ही वो वहां रहते है, सिक्स स्ट्रॉंगेस मास्टर अफ डिफरेंट स्पोर स्टोरी सिंपल है, साकुरा हाना मीची को हो गया है फिर से प्यार हारुका से, वो भी 50 लड़कियों से रिजक्शन मिलने के बाद, लेकिन हारुका प्यार करती है रुकावा से, जो एक फेमस टैलेंटेट बास्केटबॉल प्लेयर है, तो साकुरा भी डिसाइड करता है कि वो भी शोहुकू हाई स्कूल बास्केटबॉल टीम जोइन करेगा, और रुकावा को हराके हारुका को अपना बनाएगा, जैसे वो बास्केटबॉल खेलना शुरू करता है, वैसे उसे बास्केटबॉल से प्यार हो जाता है, टॉप टू में है हाई क्यू, ये 2014 में प्याटा डिसाइड करता है कि वो भी वॉलीबॉल प्लेयर बनेगा, लेकिन उसके स्कूल में वॉलीबॉल क्लब नहीं था, अकेले प्रैक्टिस करने के बाद और पार्च मेंबर जॉइन करवाने के बाद वो लोग एक्ट्यर कॉम्पिटिशन में पार्ट लेते हैं, लेक 2000 में रिलीज वहा था, 76 एपिसोड के साथ, और साथ ही इसका RMDV रेटिंग 8.8 है, स्टोरी सिंपल है, इपो एक टीमीड शाय किसम का लड़का है, और सभी बनमाश लड़के उसे रोज मारते हैं, एक दिन अपकमिंग बॉक्सर ममाव ने इपो का जान बचाया, और उसे का आप एट है, जीरो टो हीरो स्पोर्ट एडिशन, मेरे तव से आप लोगों के लिए, मुझे पता नहीं, लेकिन मैं इसे जब भी देखूंगा, तब भी मुझे ये अनिमे बोर नहीं करेगा, और मैंने देखा है कि बहुत लोगों ने इस चानल को सब्सक्राइब नहीं किय